हेलो, नमस्कार सभी को हमारी तरफ से हैप्पी दीपावली। अब मुद्दे पर आते हैं। मुद्दा यह है कि भारत ने मुकाबला जीत लिया है। टी ट्वेंटी विश्व कप का मैच खेला गया जहां पे टीम इंडिया का सामना Pakistan से हुआ। आर्च राइवल है और लंबे समय से जो है भारत Pakistan की राइवलरी मैदान पर और मैदान के बाहर भी देखने को मिली है। बहरहाल चार विकेटों से भारत ने यह मुकाबला जीता है और इस जीत के जो है सबसे बड़े हीरो रहे विराट कोहली, जिन्होंने तिरपन गेंदों का सामना करते हुए बयासी रन की पारी खेली। और टीम इंडिया के इस जीत के बाद आ, मशहूर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट Vikrant Gupta ने क्या कुछ लिखा है वो मैं आपको बता देता हूँ। ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा है कि आ, ये जीत भारत के लिए भारतीय क्रिकेट इतिहास की सबसे ऐतिहासिक जीत में से एक रहेगी और विराट कोहली ने जिस तरीके की पारी खेली है वो हमेशा आ, उनके आ, उनकी आ, क्रिकेट उनके क्रिकेट करियर की सबसे बेस्ट पारी में आ, लिखा जाएगा, ये नाम लिखा जाएगा कि ये जो बयासी रन की इनिंग्स खेली थी Pakistan के खिलाफ, ये सबसे बेस्ट पारियों में से एक थी। इसके अलावा Vikrant Gupta ने यह भी कहा है कि विराट कोहली की इस पारी ने 130 करोड़ हिंदुस्तानियों के चेहरे पर खुशियां ला दी है। साथ ही हैप्पी दीपावली एडवांस में एक तोहफे की तरह को तोहफे की तरह जो है विराट कोहली ने सभी हिंदुस्तानियों को गिफ्ट किया है। तो सच में गिफ्ट तो किया ही, हम लोगों को तोहफा ही दिया है। दिवाली से एक दिन ठीक पहले ही विराट कोहली ने इतनी बड़ी जीत दिलाई है जहां पे हम लोग लगभग में मुकाबला हार चुके थे। तो खुशियां तो बनती है, मुस्कुराना तो बनता ही है। आप सभी को हमारी तरफ से भी हैप्पी दीपावली। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और इसी तरीके से क्रिकेट के फैन बनते रहिए। इंडियन टीम को सपोर्ट करिए। अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आप Pakistan टीम को सपोर्ट करिए, अपनी अपनी टीम को सपोर्ट करिए और देखते हैं क्या होता है आगे जीवन में, सब कुछ अच्छा हो, है ना। धन्यवाद।